गुड मॉर्निंग और जय हिंद दोस्तों। आइए आज के Current Affairs के साथ आगे बढ़ा जाए तो आज का पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो ये राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है 28 फरवरी को। क्यों ऐसा? क्योंकि 28 फरवरी 1928 को ही रमन प्रभाव की खोज की गई। सीवी रमन ने क्या किया? रमन प्रभाव की खोज किया था, रमन इफेक्ट। और बात कर लेते हैं, रमन प्रभाव की खोज के कारण ही क्या हुआ था, इनको 1930 में सीवी रमन को नोबेल पुरस्कार दिया गया था और इसीलिए इनको उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न भी दिया गया था, ये भी आपको याद रखना है। और बात कर लेते हैं, कुछ दिवस की बात आई है तो आइए कुछ दिवस की चर्चा कर लेते हैं। 27 फरवरी को क्या मनाए हम? 27 फरवरी को हम मनाए हैं विश्व एनजीओ दिवस। क्या? विश्व एनजीओ दिवस हम मनाते हैं 27 फरवरी को। ये पहली बार कब मनाया गया था? 2014 में, और ये अब मनाए 2023 वाला में। आइए आगे बढ़ते हैं कुछ और दिवस की। अगर आपसे बात कर लेते हैं 2 फरवरी को क्या मनाए? विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाए। क्या भाई साहब? विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाते हैं 2 फरवरी को। 4 फरवरी को क्या मनाते हैं? विश्व कैंसर दिवस मनाते हैं 4 फरवरी को। क्या? 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाते हैं। 10 फरवरी को क्या मनाते हैं भाई साहब? 10 फरवरी को विश्व दलहन दिवस मनाते हैं। 10 फरवरी को विश्व दलहन दिवस मनाते हैं। 13 फरवरी को क्या मनाते हैं? विश्व रेडियो दिवस 13 फरवरी को मनाया जाता है। ये कुछ दिवस है जो आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। आइए आज के दूसरे क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। आज का दूसरा क्वेश्चन है, पेप्सी के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो पेप्सी के जो ब्रांड एम्बेसडर बन चुके हैं भाई साहब, रणवीर सिंह बने हैं। कौन? रणवीर सिंह। पेप्सी की बात कर लेते हैं, जिसे पेप्सिको कहा जाए, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 1965 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है भाई साहब? न्यूयॉर्क में इसका क्या है? हेडक्वार्टर है। अगर आप बात कर लेते हैं इसके सीईओ कौन है भाई साहब? रेमन लगुआट। कौन है? रेमन लागुआट इसके क्या है? सीईओ हैं, ये भी आपको याद रखना है। आइए कुछ नए ब्रांड एम्बेसडर की चर्चा लगे हाथ कर लेते हैं। जैसे अगर आपसे बात कर लेते हैं, जैसे निक्षय मित्र। ये निक्षय मित्र क्या है? टीबी दूर करने का ये क्या ये सिस्टम है। ये निक्षय मित्र, इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? दीपा मलिक। इसकी ब्रांड एम्बेसडर है दीपा मलिक निक्षय मित्र की। बैंक ऑफ बड़ौदा के बैंक ऑफ बड़ौदा।
इसकी ब्रांड एम्बेसडर कौन है भाई साहब? शेफाली वर्मा, भारतीय महिला क्रिकेटर शेफाली वर्मा ये ब्रांड एम्बेसडर हैं। और बात करते हैं अर्बन गबरू के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? अर्बन गबरू के ब्रांड एम्बेसडर बन चुके हैं भाई साहब सूर्य कुमार यादव। और बात करते हैं ड्रोनी के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? ड्रोनी के ब्रांड एम्बेसडर हैं धोनी साहब। और बात करें नावी के भी ब्रांड एम्बेसडर कौन है? धोनी साहब नावी के भी हैं। और बात कर लिया जाए हुंडई के ब्रांड एम्बेसडर, जी हाँ, हुंडई के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? रेणुका सिंह हुंडई के ब्रांड एम्बेसडर हैं। और कुछ ब्रांड एम्बेसडर की चर्चा कर लेते हैं। ब्लाइंड जी जो टी ट्वेंटी मैच हुआ था, ब्लाइंड जिसको भारत ने जीता है, टी ट्वेंटी जो मैच हुआ था इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं युवराज सिंह, ये भी आपको याद रखना है। फेन कार्ड के ब्रांड एम्बेसडर अगर आपसे पूछ ले तो फेन कार्ड के ब्रांड एम्बेसडर है रवि शास्त्री, ये फेन कार्ड के क्या है? ब्रांड एम्बेसडर हैं, ये भी आपको याद रखना है। और बात कर लेते हैं बंधन बैंक के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? सौरभ गांगुली। बंधन बैंक के ब्रांड एम्बेसडर हो गए हैं सौरभ गांगुली। तो ये कुछ ब्रांड एम्बेसडर से संबंधित क्वेश्चन थे। आइए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन है 2022 का सर्वश्रेष्ठ फीफा खिलाड़ी किसे चुना गया? तो ये किसे चुना गया? पुरुष में किसे चुना गया? अगर आपसे बात कर लेते हैं 2022 का, तो पुरुष में चुना गया है लियोनेल मेसी को। लियोनेल मेसी को चुना गया है। और ये कहाँ के खिलाड़ी हैं? अर्जेंटीना के खिलाड़ी हैं लियोनेल मेसी। अगर आपसे बात करें महिला में किसे चुना गया है, तो महिला में चुना गया है एलेक्सिया पुटेलस को। किसे भाई साहब? एलेक्सिया पुटेलस को चुना गया है। ये कहाँ के खिलाड़ी हैं भाई साहब पुटेलस? तो ये हैं स्पेन की खिलाड़ी। अगर आपसे बात करें 2022 का सर्वश्रेष्ठ जो फीफा खिलाड़ी है पुरुष महिला हो गया, और 2022 का सर्वश्रेष्ठ पुरुष कोच किसे चुना गया है? कोच की बात करें वो भी इसमें पुरुष की बात करें तो लियोनेल स्कोलोनी। कौन किसे भाई? लियोनेल स्कोलोनी को चुना गया है। ये कहाँ के हैं भाई साहब? अर्जेंटीना के हैं, ये भी आपको याद रखना है। अगर महिला कोच किसे चुना गया है बेस्ट, तो याद रखिएगा सरीगा सरीना बिगसेन को, सरीना को चुना गया है, सरीना बी को चुना गया है। ये कहाँ की हैं? इंग्लैंड की हैं, ये भी आपको याद रखना है। आइए फीफा की बात कर लेते हैं 2022 का जो फीफा वर्ल्ड कप संपन्न हुआ, फीफा 2022 वाला। तो फीफा 2022 वाला कौन सा संस्करण था भाई साहब? तो ये बाईसवां संस्करण था। किसके बीच फाइनल खेला गया? तो ये खेला गया अर्जेंटीना और फ्रांस के बीच। इसमें विजेता कौन रहा भाई साहब? तो इसमें विजेता अर्जेंटीना रहा। कहाँ खेला गया था? कतर में खेला गया था, ये भी आपको याद रखना है। इसमें अर्जेंटीना के लियोनेल मेसी को गोल्डन बॉल का अवार्ड दिया गया था। क्या? गोल्डन बॉल का अवार्ड दिया गया था लियोनेल मेसी को। अगर आपसे पूछे अगला वर्ल्ड कप कहाँ होगा, अगला वर्ल्ड कप 2026 वाला कहाँ होगा? तीन देशों में, मैक्सिको, अमेरिका और कनाडा में होगा, माने उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में होगा।
अगर आपसे बात करें फीफा की, तो फीफा की बात कर लेते हैं। फीफा की हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो याद रखिएगा इसका हेडक्वार्टर ज्यूरिख में है। कहाँ है? ज्यूरिख में। स्थापना कब हुई थी? 1904 में हुई थी। इसके वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? ज्ञानी इन्फेंटिनो इसके वर्तमान में क्या है? अध्यक्ष हैं। आइए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, कोबरा वॉरियर 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? तो कहाँ पे होगा? तो कोबरा वॉरियर 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये किया गया है ब्रिटेन में। ब्रिटेन में किया गया है कोबरा वॉरियर 2023 का आयोजन। इसमें भारत की ओर से कौन भाग लेगा? तो याद रखिएगा भारत ये बहुपक्षीय देश इसमें भाग लेते हैं। कौन कौन से देश इसमें क्या करते हैं? भाग लेते हैं। तो एक तो भारत इसमें भाग लेगा, दूसरा फिनलैंड भाग लेगा, फिनलैंड के बाद बोले स्वीडन भाग लेगा इसमें, स्वीडन के बाद दक्षिण अफ्रीका भाग लेगा, दक्षिण अफ्रीका, और बात करें अमेरिका, और एक देश है जिसका नाम है सिंगापुर। ये सभी देश इसमें क्या करेंगे? भाग लेंगे, जिसका नाम है कोबरा वॉरियर। कहाँ होगा? ब्रिटेन में होगा। अगर आपसे बात कर लेते हैं ब्रिटेन की, तो ब्रिटेन में अभी हाल ही में मनमोहन सिंह को क्या मिला है? मनमोहन सिंह को, जो भारत के पहले माने इसके पहले प्रधानमंत्री थे, मनमोहन सिंह को यूके के द्वारा, क्या यूके के द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से क्या किया गया? सम्मानित किया गया मनमोहन सिंह को। और ब्रिटेन में यूके की ही क्या क्या भाई साहब, जागृति यादव को, जागृति यादव को एक दिन के लिए यहाँ क्या बनाया गया? उच्च आयुक्त बनाया गया। किसे? जागृति यादव को। ये भी आप याद रखिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस कंपनी ने अपना नया लोगो अपडेट किया? तो ये कंपनी है भाई साहब नोकिया। नोकिया ने अपना क्या किया है? नया लोगो अपडेट कर दिया है। नोकिया की बात अगर आई है तो नोकिया की बात करें तो नोकिया किस देश की कंपनी है, ये आपसे सीधे पूछ लिया जाएगा। तो नोकिया किस देश की कंपनी है? तो याद रखिएगा ये फिनलैंड की कंपनी है। कहाँ की भाई साहब? ये फिनलैंड की कंपनी है नोकिया। इसकी स्थापना कब हुई थी नोकिया की? 1865 में इसकी क्या हो चुकी है स्थापना। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? फिनलैंड में है। और इसके सीईओ कौन है? लुंडमार्क इसको क्या है? सीईओ है, ये याद रखना। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है, नासा ने किसे, किस महिला को पहली बार एजेंसी की विज्ञान प्रमुख क्या किया, नियुक्त किया है? तो किसे, किस महिला को नियुक्त किया? तो याद रखिएगा निकोला फॉक्स को। किसे? निकोला फॉक्स को क्या किया है, नियुक्त की है ये नासा विज्ञान प्रमुख के रूप में। नासा की बात करते हैं तो नासा की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ अट्ठावन में नासा की क्या हुई, स्थापना हुई है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वाशिंगटन डीसी है। ये नासा की क्या है, स्पेस एजेंसी है। आइए आगे अगले क्वेश्चन की चर्चा करते हैं।
जी। अगला क्वेश्चन है, पूर्वोत्तर राज्य के पहले संपीड़ित बायोगैस संयंत्र का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो पूर्वोत्तर राज्य के पहले बायोगैस संयंत्र का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? असम में किया गया। और असम के मुख्यमंत्री कौन है भैया? हेमंत बिस्वा शर्मा। इसका क्या किए हैं? उद्घाटन किए हैं। यहाँ के गवर्नर अगर आपसे पूछ ले कौन है, तो नया है गुलाब चंद कटारिया। कौन है भाई साहब? गुलाब चंद्र कटारिया यहाँ के क्या है? गवर्नर है नए वाले। इसका पुराना नाम क्या है? कामरूप इसका पुराना नाम है। अभी असम में ही आयुष मंत्रालय ने क्या किया है? अपना पहला चिंतन शिविर, पहला चिंतन शिविर शुरू किया है। पहला चिंतन शिविर किसने शुरू किया है? आयुष मंत्रालय ने शुरू किया है। कहाँ पे? असम में शुरू किया है। और आयुष मंत्रालय के मंत्री कौन है? सर्वानंदा सोनोवाल। सर्वानंदा सोनोवाल क्या है? ये इसके मंत्री हैं, याद रखिएगा। <clears throat> आगे बढ़ते हैं और कुछ चर्चा करते हैं इसी के बारे में। असम का लोकनृत्य क्या है? बिहू। बिहू असम का क्या है? लोकनृत्य आपसे पूछा जाएगा। इसकी राजधानी पूछ ले तो दिसपुर इसकी क्या है? राजधानी है। अगर आपसे पूछ ले भारत का पहला, भारत का पहला शुद्ध हरित हाइड्रोजन प्लांट, शुद्ध हरित हाइड्रोजन प्लांट ये कहाँ पे बना है भैया? असम में ही बना है। तो ये कुछ क्वेश्चन है जो आपको याद रखना होगा। आइए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस देश के प्रधानमंत्री भारत के दौरे पर थे? तो किस देश के प्रधानमंत्री भाई साहब भारत के दौरे पे रहे हैं? तो याद रखिएगा इटली के। इटली के प्रधानमंत्री जिनका नाम है जियोर्जिया मेलोनी। क्या नाम है भाई साहब? जियोजिरियो जीरियो मेलोनी। ये क्या है? भारत के दौरे पर वर्तमान में है, ये आप याद रखिएगा। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इटली की राजधानी क्या है भाई साहब? रोम है। अभी आपसे बात कर लेते हैं गणतंत्र दिवस के, गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि कौन थे, चीफ गेस्ट कौन थे? अगर आपसे पूछ ले तो गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि का नाम ये आपको याद रखना है। ये मिस्र के राष्ट्रपति हुआ है, कौन है? Abdul Fattah, Abdul Fattah al Sisi. ये क्या है भाई साहब? ये गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि के रूप में हमारे यहाँ आए थे इजिप्ट। इजिप्ट का मतलब मिस्र। मिस्र को, मिस्र को क्या कहते हैं? नील नदी का वरदान कहा जाता है। ये पॉइंट आपको याद रखना है, जो विश्व की सबसे लंबी नदी है। आइए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? तो विश्व शिखर ये कौन सा संस्करण है? बाईसवां। कहाँ किया गया? नई दिल्ली में इसका क्या किया गया? आयोजन किया गया है। और सतत विकास की बात हुई है तो बताइए सतत विकास लक्ष्य भारत ने कितना बनाया है? सत्रह बनाया है। इसको कब तक पूरा करने का लक्ष्य बना के रखा है? 2030 तक इसको क्या, क्या है? पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। अगर आपसे पूछे कुछ और सम्मेलन की, विश्व आर्थिक सम्मेलन कहाँ पे हुआ है? तो विश्व आर्थिक सम्मेलन कहाँ पे हुआ है? दावोस में हुआ है। और बात करें ग्लोबल बिजनेस समिट कहाँ पे हुआ है? क्या चीज? Global business summit, बिजनेस समिट कहाँ पे हुआ ये भी आपसे पूछे तो ये भी कहाँ पे हुआ है? नई दिल्ली में हुई है। राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस क्या चीज़ भाई साहब? राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस ये कहाँ पे हुआ है? तो ये हुआ है भाई साहब अहमदाबाद में। कहाँ पे? अहमदाबाद में राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का मीटिंग संपन्न हुआ है। आइए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस का पचासवां अधिवेशन कहाँ संपन्न हुआ है? तो कांग्रेस का पचासवां अधिवेशन जो संपन्न हुआ है ये संपन्न हुआ है रायपुर में संपन्न हुआ है। तो कांग्रेस की बात हुई है तो कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ पचासी में। संस्थापक इसके कौन है? एलन ऑक्टेवियन ह्यूम इसके क्या हैं? संस्थापक हैं। इसके, इसके जीवनीकार कौन है ये पूछा जाता है। तो एलन ऑक्टेवियन के जीवनीकार कौन है भैया साहब? विलियम वेडरबर्न है। कौन है भैया साहब? विलियम वेडरबर्न है एयू ह्यूम के जीवनीकार। ये ह्यूम को हर्मिट ऑफ शिमला कहा जाता है, हर्मिट ऑफ शिमला कहा जाता है। यह उन्नीस सौ छह तक क्या रहे हैं भाई साहब? ये कांग्रेस के सचिव के रूप में काम किए हैं। कांग्रेस की अगर आपसे बात कर लेते हैं, पहला अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? तो पहला अधिवेशन पूना में होना था, लेकिन वहाँ प्लेग फैल जाने के कारण इसका पहला अधिवेशन मुंबई बम्बई में संपन्न हुआ। संस्कृत विश्वविद्यालय गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विश्वविद्यालय में पहला अधिवेशन होता है। कब होता है? अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी को पहला अधिवेशन होता है ग्वालियर टैंक मैदान बम्बई में। बात क्लियर है। और इसमें कुल कितने सदस्य भाग लेते हैं? बहत्तर सदस्य भाग लेते हैं। और इसके पहले हिंदू अध्यक्ष कौन है भाई? डब्ल्यू सी बनर्जी, व्योमचंद बनर्जी इसके पहले अध्यक्ष होते हैं। बात क्लियर हो गया। अगर आगे बढ़ते हैं और इसी अध्यक्ष, पहले कांग्रेस का नाम था भारतीय राष्ट्रीय यूनियन, लेकिन इसी पहले अधिवेशन में ही इसका नाम यूनियन की जगह पे क्या नाम हो गया है? कांग्रेस हो गया है। माने शक्तिशाली लोगों का समूह। यूनियन का मतलब सिर्फ समूह होता है और कांग्रेस का मतलब शक्तिशाली लोगों का समूह। तो पहले इसका नाम यूनियन था, लेकिन इसी बैठक में इसका नाम हो जाता है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। बात क्लियर है। इसकी दूसरी बैठक कहाँ पे होती है भाई साहब? इसके अध्यक्ष कौन होते हैं ये आप देखिएगा। तो इसकी दूसरी बैठक के अध्यक्ष हैं दादा भाई नौरोजी। ये पॉइंट आपको याद रखना है, आपको बताना है इसकी दूसरी बैठक कहाँ पे हुई थी, कमेंट करके बता दीजिएगा। ये अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, धन्यवाद दोस्तों।